Hello friends, CA final elective paper financial services and capital market November 2020 के क्वेश्चन पेपर को मैं एनालाइज करवा रहा हूं। जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम चल रहा है और जो उनका पेपर अच्छा गया है वो इस एनालिसिस को अभी ना देखें, बाद में जब एग्जाम खत्म हो जाए तब वो ये एनालिसिस देखें। जिन स्टूडेंट्स ने पेपर दिया है और उनका पेपर अच्छा नहीं हुआ है और वो ऑप्ट आउट का सोच रहे हैं तो शायद ये एनालिसिस आपके लिए एक वरदान प्रूफ हो और शायद आप अपने डिसीजन को फिर से रिकंसिडर करें। जिन स्टूडेंट्स का पेपर जनवरी 2021 एंड ऑनवर्ड्स है वो इस वीडियो को ज़रूर देखें। तो फ्रेंड्स, जैसे कि क्वेश्चन पेपर अब हमारे सामने है, कुछ questions corona virus Covid situation से आया है, जैसा कि हमने आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था। एमसीक्यू के जो क्वेश्चंस जो पार्ट थे वो बहुत ज़्यादा आसान थे। तो अगर आपको एमसीक्यू में पूरा आप सोच रहे हैं कि मुझे 40 आउट ऑफ 40 में सिक्योर कर सक रहा हूं, तो प्लीज़ आप ऑप्ट आउट का सोचिए ही मत। एमसीक्यू के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आसान थे, ठीक है। हाँ, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस जो थे उसमें आपको अपने लैंग्वेज में बहुत सारी बातें लिखनी थी, तो अगर आपने उसको भी लिखा है, आपने 100% पेपर अटेम्प्ट किया है, तो आई एम डैम श्योर कि आप 70-75 मार्क्स इजीली सिक्योर कर जाएंगे, प्रोवाइडेड आपके एमसीक्यू सारे सही हैं। सो आप बिल्कुल भी अपने डिसीजन में ऑप्ट आउट मत लाइए, बिकॉज क्या पता नेक्स्ट एग्जाम में ये भी हासिल ना हो। हमेशा हम पॉजिटिव सोचते हैं, तो हम यही सोच के चल रहे हैं कि ये जो पेपर आपका हुआ है वो काफ़ी अच्छा हुआ है। सो पेपर हम एनालाइज करना शुरू कर रहे हैं। थोड़ा सा मैं डिसअपॉइंटेड जरूर हूँ क्योंकि लेटेस्ट जो चैप्टर्स एड ऑन हुए थे लीजिंग एंड फैक्टरिंग के ऊपर एक भी क्वेश्चन नहीं आया, जो कि थोड़ा मुझे डिसअपॉइंट किया। सो डेफिनेटली नेक्स्ट एग्जाम में हम ये मान के चल सकते हैं कि उसके ऊपर जरूर जरूर क्वेश्चन आएगा। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं एनालिसिस। फर्स्ट केस स्टडी हमारा था और आउट ऑफ 5 केस स्टडीज एक केस स्टडी हमें छोड़ना था, तो वो भी हमारे लिए एक तरह से बेनिफिशियल होगा। जो भी केस स्टडीज आपको लगता है कि ये केस स्टडी में टू द पॉइंट आंसर लिखना है, थोड़ा प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू है और जो कि आपने क्लास में कवर नहीं किया है, तो उसको आप डेफिनेटली छोड़ दीजिएगा। डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन जो थ्योरेटिकल हैं वो डेफिनेटली आप अटेम्प्ट कीजिए। प्रैक्टिकल अगर आपने क्लास में किया है तो फिर आप उसे अटेम्प्ट कीजिए। यही रूल सब हम क्लास में बताते हैं आपको। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं कोविड सिचुएशन के ऊपर है और यहाँ पर आप देख सकते हैं द कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक। ठीक है, अच्छी बात है। आगे देखते हैं, सो यहाँ पर आपको रिकॉर्ड डेट, ये राइट शेयर्स के ऊपर क्वेश्चन है, तो जहाँ से अगर आपको पता चल गया कि राइट शेयर के ऊपर क्वेश्चन है तो अब राइट शेयर का जहाँ भी आपने रेगुलेशन में पढ़ा था फटाफट उसे ओपन कर लें, मैक्सिमम चीज़ें आपको वहीं से मिलेगी, ठीक है। और यहाँ सारा डाटा दिया हुआ है, नो प्रॉब्लम एट ऑल। और एमसीक्यू, एमसीक्यू आपके आ गए यहाँ पर, और एमसीक्यू डेफिनेटली आपने अटेम्प्ट किया होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो आपको एमसीक्यू में तो आप पूछिएगा, मैं उसका आपको 100% आंसर दे दूंगा, बट अभी पूरा पेपर सॉल्व करना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। जस्ट मैं आपको एनालिसिस दे रहा हूँ यहाँ पर कि राइट शेयर के ऊपर क्वेश्चन था और राइट शेयर्स हमारे रेगुलेशन में डायरेक्टली है। 1.6, 1.6 दो नंबर का सवाल है और कुछ सर्कुलर की बात कर रहा है सेबी द्वारा जो इशू की गई थी, तो ये मैं जो पार्ट है मैं मान के चलता हूँ कि स्टूडेंट से नहीं हुआ होगा अगर वो सर्कुलर लेकर नहीं गए होंगे तो। चलिए 1.7 डेफिनेटली अगेन ये बहुत सिंपल पॉइंट है जो कि आपको रेगुलेशन से मिल जाएगा कि किसको राइट शेयर्स एंटाइटलमेंट मिलेगा नहीं मिलेगा। 1.8 अगेन एक थ्योरेटिकल पॉइंट है जहां पर आपको ये बोलना है एक्सप्लेन विथ 3 रीजंस, 3 रीजंस बताने why right shares is one of the preferred mode of raising fund. क्यों राइट शेयर से हमें पैसा उठाना चाहिए, राइट शेयर से हमें पैसा क्यों उठाना चाहिए। राइट शेयर्स किसे मिलता है, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को मिलता है। तो हम लोगों का जो कंट्रोलिंग अफेयर्स है वो इंटैक्ट रहता है, हमें आउटसाइड लोगों को नहीं इन्वॉल्व करना होता है, उनको नहीं शेयर होल्डर बनाना होता है। हमारे जो एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर है वही हमारे कंपनी के शेयर होल्डर बने रहते हैं, तो हमारा कंट्रोलिंग अफेयर इंटैक्ट रहता है। इस तरह से आपको 3 रीजंस देने हैं क्यों राइट शेयर्स से हमें पैसा उठाना चाहिए। तो ये एक जनरल थ्योरेटिकल सवाल है जो हर एक स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए और वो अपने नरेशन में इस सवाल का आंसर देंगे और डेफिनेटली यहाँ पे 4 नंबर उनको यहाँ पर अच्छा टारगेट ले सकते हैं, 3 नंबर 2 नंबर जैसा भी उन्होंने लिखा होगा। यू फादर ओन्स, यू नहीं होगा योर होगा। डेफिनेटली मैं ये भी चाहता हूँ कि इंस्टीट्यूट एक बार जरूर रीडिंग करे अपने क्वेश्चन पेपर को। वो क्वेश्चन पेपर प्रिंट तो कर देते लेकिन एक रीडिंग तो जरूर बनता है। इस तरह की गलतियां अच्छी नहीं लगती आईसीएआई जैसे इंस्टीट्यूट द्वारा। यू फादर ओन्स, तो ये होगा your father owns 1000 shares of ABC Limited and has approached you to take your opinion on whether he should subscribe to the right issue. आपके पेरेंट्स ने कहा, पापा ने कहा कि क्या मुझे राइट शेयर लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, evaluate whether it is beneficial. अब आपको राइट शेयर्स, अगेन ये थ्योरेटिकल सवाल है, आपको राइट शेयर लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए from the perspective of EPS, market price of right shares and analyst view on the price. So इसके ऊपर अगर आपका केस स्टडी पहले पढ़ना होगा, उसमें अगर कुछ पॉइंट है तो उसको लिखना होगा। तो ये केस स्टडी मैं बहुत ज़्यादा सिंपल भी नहीं मान रहा हूँ, लेकिन इसको मैं एवरेज लेकर चल सकता हूँ। अगर आपके एमसीक्यू पूरे सही हैं तो ये केस स्टडी आपके लिए बिल्कुल अप्रोप्रिएट था। अब हम नेक्स्ट में आ रहे हैं।
Next case study number two. Case study number two में अगेन यहाँ पर रिलायबल फुटवेयर लिमिटेड की कुछ डाटा दिए हुए हैं, terms of credit, the operating cycle और एमसीएलआर। इस तरह का जो प्रैक्टिकल क्वेश्चन है वो हमारे स्टडी में दूर दूर तक कहीं नहीं था, ठीक है। सो ये एक केस स्टडी एक नया है, प्रैक्टिकल केस स्टडी है। सो इस केस स्टडी में डेफिनेटली कुछ बच्चों को प्रॉब्लम हुई होगी, कोई बात नहीं, हम ये नहीं मान के चल सकते कि छः के छः केस स्टडीज आपके क्लास में कवर्ड हो या आपके बुक में कवर्ड हो। सो लेटर ऑफ क्रेडिट का यहाँ पर दिया हुआ है, प्रिवेलिंग फॉरवर्ड प्रीमियम, ठीक है, दिया हुआ है। लेटर ऑफ क्रेडिट के ऊपर हमारे फॉरेक्स में भी एक क्वेश्चन था, अगर आपको ध्यान होगा तो, और ये सारा चीज़ आपको डाटा दिया हुआ है, फाइन। सो यहाँ पर हम आगे देखते हैं, एमसीक्यू बोला हुआ है। एमसीक्यू मेरा मानना है काफ़ी सिंपल है, अगर आपको लगता है कि इसके सारे एमसीक्यू मेरे से हो जा रहे हैं तो आपको फिर ये ऑप्ट करना चाहिए, ठीक है। मैं आपको एक एमसीक्यू एक बार रीड करवाना चाह रहा हूँ। लेट से हम एक एमसीक्यू रीड करते हैं। Factoring is mainly relevant for the management of, factoring किस लिए होता है? अकाउंट रिसीवेबल्स के लिए होता है, तो बी होगा इसका आंसर। इस तरह के बहुत सारे एमसीक्यूज हैं, मैं हर एमसीक्यू को भी नहीं देख पा रहा हूँ, मैं जस्ट एक सिंपल सा बताया कि भाई फैक्टरिंग इज रेलेवेंट, तो डायरेक्टली मुझे इसका आंसर बिना किसी बुक्स को देखे रेफर किए मेरे को पता चल गया इसका आंसर है बी, अकाउंट रिसीवेबल्स। इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप देख लीजिएगा। फाइन, मैं पूरा एमसीक्यू अब यहाँ पे रीड नहीं करवा रहा हूँ। तो अब आते हैं हम 2.6 में। Based on the information given, evaluate working capital finance in INR and buyers credit in USD. Suggest to the CFO which option is better and why. आपको वर्किंग कैपिटल फाइनेंस की रिक्वायरमेंट बतानी है, तो आईपीसीसी इंटर लेवल पर हमने वर्किंग कैपिटल का चैप्टर पढ़ा था, तो लेकिन डेफिनेटली इस तरह के क्वेश्चंस अगर आपको लगता है कि प्रैक्टिकल है और आपको लगता है आप 100% श्योर नहीं है, तो आप डेफिनेटली इसको छोड़ के आ सकते हैं। What would be the impact of debt equity ratio if the buyer's credit option is selected by Reliable? तो डेट इक्विटी रेशियो का इंपैक्ट बताना है, अगर डेट ज़्यादा होगा तो क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, कम होगा तो क्या फ़ायदा क्या नुकसान है। CFO are asked you to illustrate the credit default swap by way of a diagram. हमने क्लास में क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप का डायग्राम किया था, आप डायरेक्टली उसे यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। तो ऑल्सो एक्सप्लेन थ्री पार्टीज, उसमें तीन पार्टीज भी इंडिकेट थी, and two types of assets that are involve in a credit default swap. तो ये सारा आपको थ्योरी बुक से मिल जाएगा जो आपको दिया गया था क्रेडिट डिफॉल्ट स्वैप का। ये सिंपल क्वेश्चन मैं मान के चल सकता हूँ। तो छह नंबर है इसमें, illustrate a transaction involving a red clause letter of credit by way of a diagram. तो red clause letter of credit का आपको एक डायग्राम बनाना है। डेफिनेटली ये एक नया पॉइंट है, तो ये दो नंबर का ही है, तो घबराने की कोई बात नहीं है। जो चीज़ आपको एक्स्ट्रा कवरेज के रूप में दिया रहा है उसमें मार्क्स मार्क्स सिर्फ दो या चार नंबर है, लेकिन आप पूरा देखिए कि अगर मैं इसको एट को अटेम्प्ट करता हूँ मेरा एमसीक्यू पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर एमसीक्यू पूरा हो रहा है तो आपको ये फिर अटेम्प्ट करना चाहिए, तो और कोई दिक्कत नहीं है, एमसीक्यू का सारा खेल है, ठीक है, फाइन सर।
चलिए अब देखते हैं केस स्टडी नंबर थ्री। ठीक है, एमसीक्यू का मैं आप बोलेंगे तो मैं पूरा सॉल्व करके आपको दे दूंगा आंसर, बिकॉज अभी मेरे पास इतना टाइम नहीं था, अभी तुरंत मेरे पास QUESTION PAPER आया है, कुछ बच्चों ने मुझसे सजेशन मांगा इसलिए मैंने एक वीडियो बनाया। Genius is an education technology startup on a mission to democratize the access to quality education. चलो ठीक है, कुछ एजुकेशन के ऊपर था। अगेन यहाँ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बारे में बता रहा है, चलो कोई दिक्कत नहीं है, जरा देखते हैं यहाँ पर आगे देखते हैं यहाँ क्या बोला हुआ है, किसके ऊपर आधारित है क्वेश्चन। बहुत सारा एंजल इन्वेस्टर्स, मतलब ये वेंचर कैपिटल के ऊपर क्वेश्चन है, तो ठीक है, प्लीज फाइंड आउट एमसीक्यू दिया गया है यहाँ पर। Fine, what is the hurdle rate, hurdle rate के बारे में मैंने आपको क्लास में बताया हुआ है, ठीक है, fine sir, so no problem at all. ये भी बहुत ही सिंपल सिंपल एमसीक्यू में देख के लग रहा है कि मेरे को बहुत ज़्यादा सिंपल एमसीक्यू लग रहा है, ठीक है, फाइन सर। आगे बढ़ते हैं, अगर हम ये देखें व्हाट इज हर्डल रेट, तो maximum rate which a P invest should achieve, cost of capital, minimum rate which P should achieve for LPs before sharing of profit. So the answer should be C, the answer should be C. Then फिर हम पूरा केस स्टडी भी पढ़ेंगे और फिर देखेंगे उसमें क्या आंसर निकल रहा है ऑन द स्पॉट ऑफ। मैं एकदम फाइनल कोई बुक्स रेफर नहीं कर रहा हूँ, मैं फाइनली एक बार देखकर बता दे रहा हूँ कि सी इसका आंसर होगा, बाकी हमें केस स्टडीज वगैरह देखना होगा। चलिए सर, तो इस तरह से केस स्टडीज में एमसीक्यूज तो बहुत सिंपल रहे। अब देखिए इसमें क्या पूछा है, इसमें पूछा है आपको स्टार्टअप फाइनेंस या वेंचर कैपिटल के ऊपर क्वेश्चन है और आपको बहुत सारी इसमें बातें लिखनी है, problem solution, market sizing, financial projections की operating metrics, valuation and exit opportunities, recommendation including key risk, risk बताना है। तो फ्रेंड्स ये सब के ऊपर आप ये मत सोचिए कि आपको पूरा बुक से डायरेक्ट मिल जाएगा, आपको अपना नरेशन में लिखना होगा। और सबके साथ ऐसा ही है, आप अकेले नहीं है, आप अदर इलेक्टिव पेपर में भी सेम ऐसा ही होता है। तो आपको लिखना है, आपको अपनी एनालिसिस करनी है। रिस्क के बारे में बहुत सारे केस स्टडीज हैं, उससे आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, थोड़ा अपना भी रिस्क लिख सकते हैं। कोविड का एक रिस्क के बारे में हमने किया था, उसको भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। तो आप इस केस स्टडी को भी मैं सिंपल मानूंगा। हाँ, हंड्रेड परसेंट सिक्योर करना पॉसिबल नहीं, क्योंकि डायरेक्ट आपको आंसर कुछ पता ही नहीं चलेगा कि आंसर एग्जैक्ट यही होगा कि नहीं होगा, अपार्ट फ्रॉम एमसीक्यू। और सबके साथ ये एक आंसर कभी नहीं हो सकता है केस स्टडीज का, अल्टरनेटिव आंसर्स होते हैं। ठीक है सर, अब केस स्टडी नंबर फोर आते हैं। छोटा सा केस स्टडी आप देखेंगे, case study number four is the smallest case study. तो ये एक म्यूचुअल फंड के ऊपर है। अगेन यहाँ पर भी बहुत सारे केस स्टडीज हैं, बहुत सारी बातें हैं यहाँ पर। ठीक है सर, तो शार्पेज रेशियो यहाँ पर देखिए, शार्पेज रेशियो, ट्रेनर रेशियो बहुत बार हमने किया हुआ है एमसीक्यूज। तो मेरा, मेरा मानना है कि बहुत सारे बच्चों का एमसीक्यू पूरा पूरा फोर्टी परसेंट सही हुआ होगा। बाकी अगर आपने हंड्रेड परसेंट पेपर अटेम्प्ट किया है तो आप तो अच्छा, बहुत अच्छे लेवल पर आप अच्छा मार्क्स सिक्योर करेंगे। ठीक है, चलिए, सो आगे देखते हैं, यहाँ पर गेन लॉस पूछा, ये हो जाएगा। Explain the benefit of investing in mutual fund, it was the most simplest MCQ. Benefit of mutual fund direct आपके बुक में आप कॉपी पेस्ट करना है, एडवांटेज लिखा है, benefit advantages of mutual fund लिखा हुआ है, आप डायरेक्ट कॉपी पेस्ट करना शुरू कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कंसेप्ट ऑफ एसआईपी, एसआईपी क्या होता है ये भी मैंने आपको बताया, इसकी बेनिफिट्स क्या होती है ये भी आपको लिखना है, 4 नंबर बहुत है इसमें। चलिए आगे देखते हैं, आपको कुछ ओपन एंड यहाँ पे कुछ दिया हुआ है, डाटा दिया हुआ है, आपको इसमें बताना है क्या सही है और क्या गलत है। तो सेम डाटा आप देखेंगे, आपको एक कोई केस स्टडी में आपको सेम डाटा ये मिलेगा, आप ढूंढिएगा केस स्टडी में सेम डाटा आपको मिलेगा, आपको बस वहां से कॉपी पेस्ट करना है और देखना है यहाँ पर क्या गलत है, इस पूरे डायग्राम में गलत क्या है ये आपको ढूंढना है। अभी मेरे को केस स्टडी ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन डेफिनेटली आपको वहीं से ये क्वेश्चन आया है, आपको यहाँ पे गलत देखना है और उसको रिकमेंड करना है कि ये गलत है। फोर पॉइंट एट, 4.8 में आपको डाटा दिया हुआ है दो फंड का, और स्टैंडर्ड डेविएशन दिया हुआ है, बीटा दिया हुआ है, पोर्टफोलियो टर्नओवर रेशियोज दिया हुआ है, ठीक है, फंड इंसेप्शंस दिया हुआ है, बहुत सारा डाटा आपको दिया हुआ है यहाँ पे, एक्सपेंस रेशियो वगैरह दिया हुआ है, ठीक है, फाइन सर। इसके ऊपर भी हमने एक क्वेश्चन किया था प्रैक्टिकल, जो लेटेस्ट एमटीपी में आया था, ठीक है, आपको ध्यान, अगर आपने कैरी किया होगा तो इसके ऊपर भी आपको मैंने लेटेस्ट बताया था क्वेश्चन। और यहाँ पर आप देखते हैं fund performance against benchmark, fund की परफॉर्मेंस कैसी रही, fund history, fund expense ratio, risk adjusted return, तो ये सब सब चीज सी ए पी एम वगैरह जो भी लग रहा है, एवरेज मैच्योरिटी एंड ड्यूरेशन, देखो एस एफ एम का पूछ लिया, ड्यूरेशन पूछ लिया, तो यहाँ पर आपको डेफिनेटली कुछ दिक्कतें आई होगी, लेकिन 100% मार्क्स तो नहीं मिल पाएगा अगर आप थोड़ा सा एस एफ एम का आपका बेस थोड़ा नहीं है तो, बट फिर भी यहाँ पर आप अच्छा सिक्योर कर पाएंगे। ये एमसीक्यू आप डेफिनेटली सारे बच्चों ने ये एमसीक्यू तो जरूर किया होगा, मेरा मानना है ये। केस स्टडी नंबर 5 में आते हैं, केस स्टडी नंबर 5 में आते हैं, ठीक है, और ये अगेन बहुत सारा डाटा दिया हुआ है यहाँ पर, operating profit and loss account वगैरह दिया हुआ है। आगे देखते हैं, ठीक है, आपको लॉन्ग टर्म डेट का दिया हुआ है, शॉर्ट टर्म डेट का दिया हुआ है, equity share capital, balance sheet वगैरह दिया हुआ है, ठीक है, फाइन। आगे बढ़ते हैं, आपको यहाँ पर क्रेडिट रेटिंग वगैरह भी दिया हुआ है। अच्छा, अब आपको यहाँ पर पूछा है, बहुत सारे यहाँ पर एमसीक्यूज हैं, तो एक एमसीक्यू मुझे अभी एकदम एक एमसीक्यू नजर आया जो थोड़ा आसान लग रहा है, बाकी बुक से देखकर एमसीक्यू तो आ ही जाएगा। एक बार ये देख लेते हैं 5.2, in which of the technique time value of money is not considered. मैंने पहली बार ही मैं देख रहा हूँ ये, मैं पूरा एमसीक्यू नहीं पढ़ रहा हूँ, मुझे बस देख के लगा कि चलो ये एमसीक्यू तो आसान है। कौन से टेक्निक में टाइम वैल्यू कंसीडर नहीं किया जा सकता, तो बताइए। यहाँ पर अगेन थोड़ा सा मुझे दिक्कत हो गई इसके ऑप्शन में, अभी भी मैंने ऑप्शन देखा, मुझे ऑप्शन ये सही नहीं लग रहा है, क्योंकि पेबैक पीरियड में भी time value of money consider नहीं किया जा सकता है, अकाउंटिंग रेट ऑफ रिटर्न में भी time value of money consider नहीं किया जाता है। ऐसा वो क्यों करते हैं बताइए। तो यहाँ पर आप ए भी आंसर देंगे तब भी वो सही है, और डी भी आंसर देंगे तब भी वो सही है, लेकिन वो करना नहीं चाहिए। एक ही तो एमसीक्यू मतलब एक ही तो आंसर होना चाहिए। आई डोंट नो, मुझे अच्छा नहीं लगा। चलो 5.3 भी मुझे नजर आ रहा है। Normal structure of treasury operation, front office, back office, mid office, central office. तो सेंट्रल ऑफिस वर्ड कहीं नहीं है, तो D will be the answer, central office, central office will be the answer. तो इस तरह के बहुत सारे एमसीक्यूज हैं जो आप आसानी से कर लेंगे। मैं पूरा रीड नहीं करा रहा हूँ, नहीं तो लेंथ ऑफ द वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा। अगर आपके सारे एमसीक्यू सही हैं तो गो फॉर इट, आप बहुत अच्छा सिक्योर कर रहे हैं इस पेपर में। ठीक है sir, no problem at all. तो ये आपके टोटल 5 एमसीक्यूज हो गए और एक एमसीक्यू आपको छोड़ना था। आप कौन सा छोड़ेंगे? मुझे वही लग रहा है कि आप छोड़ेंगे। तो इसमें डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस एक बार हमें देखना है कि डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस में क्या था 5.5 में। मैं एक बार जरूर एक बार फिर से देखता हूँ यहाँ पर। तो इसके डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन कुछ इस तरह से हैं। कैलकुलेट द बेस एनपीवी, लगता है ये बेस केस एनपीवी और adjusted net present value. SFM में भी ये क्वेश्चन इस तरह का क्वेश्चन आया, लेकिन मैंने FSCM में आपको एडजस्टेड एनपीवी पढ़ाया है। ठीक है, तो 5.6 एंड 5.9, 5.9 पहले देखेंगे एडजस्टेड एनपीवी, एडजस्टेड एनपीवी और एडजस्टेड बेस एनपीवी। तो ये दोनों क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे। अगर आपको प्रैक्टिकल स्ट्रांग है तो आप 5.6 भी ट्राई करेंगे, 5.9 भी ट्राई करेंगे एंड 5.7 भी ट्राई करेंगे। कॉस्ट ऑफ इक्विटी, आपको कॉस्ट ऑफ इक्विटी निकालना है and recommend whether to go ahead with the suggested capital structure. क्या हमें कैपिटल स्ट्रक्चर जो है सजेस्टेड है उससे आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए, डिसीजन बेस्ड सवाल है, वो केस स्टडी से पढ़कर इसका आंसर आएगा। Suggest various sources of funds along with duration of such funding based on the above given information, which can be tapped by company for this project to optimize the overall cost of capital. Also explain relevant condition precedent for suggested funding sources and eligibility of the company for the same. तो यहाँ पर आपको वेरियस फंडिंग पूछा है कि कैसे कैसे कंपनी पैसा रेज कर सकता है और उसकी कुछ एलिजिबिलिटी वगैरह बारे में पूछा है। डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि ये भी हमारे थ्योरी बुक में कवर्ड है, बट इसको एक बार मुझे देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। सो ये केस स्टडी ठीक है, ये भी मतलब 100% आप 20-25 मार्क्स का पूरा पूरा केस स्टडी एक नहीं मिलेगा पूरा। एमसीक्यू अगर आपका पूरा सही है एंड देन डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस आप कर रहे हैं, तो अगर आपने 100% मार्क्स किया है तो आप 70-75 इजीली सिक्योर करेंगे, मेरे ही स्टूडेंट सिक्योर करेंगे। आपको मैं रिजल्ट्स भी बताऊंगा, जब रिजल्ट आउट होगा तब आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल आपने सही बताया है। अभी तो ऐसे ही लगता है हाँ ठीक हो गया कि इलेक्टिव पेपर में आप ये बहुत कॉन्फिडेंट नहीं हो पाएंगे कि हाँ हमने बिल्कुल 100% बिल्कुल किया है, क्योंकि उसका आंसर बहुत सब्जेक्टिव होता है, बहुत ज़्यादा सब्जेक्टिव होता है। ठीक है, तो आई होप ये छोटा सा जो एनालिसिस मैंने बताया वो अच्छा लगा आपको। कोई भी अगर क्लैरिफिकेशन चाहिए किसी चीज़ में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आपको मेरा मेल एड्रेस भी दिया हुआ है। MCQs was very very easy for this entire स्कीम ऑफ थिंग। एमसीक्यू मुझे काफ़ी आसान लगा, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस भी इजी थे, बस उसको आपको नरेशन में लिखना था, आप कितना उसको अच्छा लिख पाएँ वो तो आप ही जान पाएंगे और आंसर शीट ही बता पाएगा। बाकी अगर आपने 100% अटेम्प्ट किया है तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, ओके पेपर था, बट हाँ थोड़ा सा और बेटर हो सकता था अगर और नए नए टॉपिक्स को यहाँ पर लाया जाता, जो कि हमने बहुत मेहनत करी थी। हमने इतनी मेहनत की थी तो ये पेपर उस मेहनत के बराबर नहीं है, हमने मेहनत बहुत ज़्यादा कर ली थी। इस पेपर में बहुत सारी चीज़ ऐसी है जो बिना बुक्स खोले भी आपको आंसर लिखने बोला जाए तो आप लिख देंगे। मतलब जनरल नॉलेज का सवाल है, जैसे राइट शेयर्स की बात मैंने करी, फंडिंग कहाँ से रेस करा जाए, ठीक है, इस तरह की चीज़ें, म्यूचुअल फंड में कुछ एक दो कॉमन चीज़ें थी, SIP, systematic investment plan, I know सबके पेरेंट्स सबने एसआईपी में पैसा लगाया होता होगा, हर महीने आपका कुछ ना कुछ एसआईपी में जा रहा होगा, तो उसका एक जनरल नॉलेज का सवाल है जो कि इस तरह के सवाल आपको डेफिनेटली आना चाहिए एज अ फाइनेंस स्टूडेंट। और आप ये मत सोचिए कि मेरा पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं गया है, अगर आपने 100% अटेम्प्ट किया है तो आपका पेपर अच्छा गया है, वो मैं बोल रहा हूँ, प्रोवाइडेड आपके एमसीक्यू पूरे सही हैं। So friends, wish you all the best for your next exam. और अगर आपका एग्जाम जनवरी 2021 और ऑनवर्ड्स है तो आप इलेक्टिव पेपर भी अच्छे से सीरियसली लीजिए, सारी क्लास करिए, क्योंकि क्लास तो आपको एक बार करना ही पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग सोचते हैं ओपन बुक एग्जाम है तो बुक्स के बुक्स जब है ही तो क्लास लेने की क्या ज़रूरत है। आपको क्लास लेने की एक बार ज़रूर ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि इसमें प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे एडजस्टेड नेट प्रेजेंट वैल्यू है, उसके ऊपर भी हमने क्लास में क्वेश्चंस किया है FSCM में, तो अगर आपने क्लास नहीं किया होगा तो ये सारे क्वेश्चंस आपसे इग्नोर हो जाएंगे, ठीक है। बाकी अगर आपने पुराने, बहुत सारे पुराने बैच के हैं अगर आप, और आपको अभी लेटेस्ट बैच लेना है तो लेटेस्ट बैच भी आउट हो गया, उसका इन्फॉर्मेशन मैंने आपको ग्रुप में दे दिया है, आप प्लीज़ उसको देखिए, समझिए। आपको अच्छा करना है, आपको बेटर करना है लाइफ में, बस यही एक ऑब्जेक्टिव है, यही एक उम्मीद है। और इस इलेक्टिव पेपर में आई एम एक्सपेक्टिंग कि 75 मार्क्स ऑन एन एवरेज अगर बच्चा 100% अटेम्प्ट किया है, चाहे कैसा भी किया हो, और अगर एमसीक्यू आपके 100% सही हैं तो आपको 70-75 मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता। इससे टफ पेपर तो एक और आया था पुराना, उसमें बच्चों का 85-87 मार्क्स सिक्योर किया था। तो बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आप इस बेसिस पे एग्जाम को छोड़ना चाह रहे हैं कि यार मैं 100% अटेम्प्ट नहीं कर पाया, तो देखिए 100% केस स्टडीज बेस्ड सवाल में तो हो ही नहीं पाएंगे। आप 75-80 तक भी आप पहुंच पा रहे हैं तो बहुत अच्छा है, ठीक है। Thank you so much friends. फिर भी अगर कोई क्वेरी हो तो ज़रूर पूछिएगा, कोई भी बात है तो पूछिएगा। आपको मेरा मेल एड्रेस, आपको ग्रुप में भी मैंने ज्वाइन करवाया है, हर तरफ से मैं ईजिली एक्सेसिबल हूँ, बस आप रेज करें क्वेरी और अच्छे से पढ़ाई करें। Thank you so much friends, thank you very very much. Risk management जिन्होंने जिन्होंने ऑप्ट किया उसके एनालिसिस में कुछ देर में उसको भी मैं पोस्ट करूंगा, ताकि रिस्क मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स भी थोड़ा कॉन्फिडेंट हो जाए और वो भी आगे के एग्जाम्स के लिए बिल्कुल तैयार हो जाए। Thank you so much friend.